Hello friends, welcome back my YouTube channel. आज मैं आप सभी को ये sweater design बताने वाली हूँ, जिससे कि आप इसे बंडी में और किसी के भी sweater में अप्लाई कर सकती हैं और इसे आप सॉक्स सॉक्स वगैरह में भी अप्लाई कर सकती हैं, कैप वगैरह की। जैसे कि आप यहाँ पे देख रही हैं, मैंने यहाँ पे एक कलर के ऊन में इस डिज़ाइन को बनाया है और ये बैक साइड इस तरीके से है, कोई भी यहाँ पे उलझन नहीं है और राइट साइड से कुछ इस तरीके से है, ये उभरा उभरा सा डिज़ाइन है। तो ये चार प्लस दो छः फंदों का ये पैटर्न रहेगा, तो उसी के मल्टीपल में आप जो है फंदे बना लेंगी और आपको जितने भी फंदे में बनाना है उसे आप इस डिज़ाइन को बना लेंगी। मैं यहाँ पे सैंपल के तौर पे थोड़ा सा बना करके आपको दिखाया है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आते हैं तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कर लें और सब्सक्राइब नहीं किया हमारे चैनल को तो सब्सक्राइब कर लें। चलिए बनाते हैं इस डिज़ाइन को। जैसा कि मैंने बताया है कि इस डिज़ाइन को बनाना बहुत ही आसान है, तो यहाँ पे मैंने सैंपल के तौर पे कुछ फंदे निकाल लिए हैं और एक लाइन बॉर्डर के सैंपल के लिए बीन लिया है। तो आप जो है बॉर्डर बनाने के बाद इस डिज़ाइन जैसे कि यहाँ पे मैंने बनाए हैं बॉर्डर के बाद तो बहुत ही खूबसूरत नज़र आ रहे हैं, तो उसी तरीके से आप बना लें। तो पहले आप क्या करेंगी देख लीजिए। सो फ्रेंड्स देखिए, पहले फंदे को हम इस तरीके से स्किप कर लेंगे और एक फंदा उल्टा, दो फंदा उल्टा, यहाँ पे तीन फंदे उल्टे बीन लिए, उनको पीछे करेंगे और दो फंदे यहाँ पे सीधे बीनेंगे। देख लीजिए, एक, दो, दो फंदे सीधे, उनको अपनी ओर लाएंगे और चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, चार फंदे उल्टे, उनको पीछे, दो फंदे सीधे, एक, दो। ये जो है यहाँ से तीन फंदे को छोड़ करके ये सिक्स फंदे का जो है यहाँ पे पैटर्न जो है रिपीट होगा। जैसे कि यहाँ दो फंदे सीधे हैं तो उनको अपनी ओर लाएंगे और चार फंदे उल्टे बीन लेंगे। देखिए दो हो गए, तीन, चार, चार फंदे उल्टे, उनको पीछे करेंगे और दो फंदे सीधे, और ये तीन फंदे एक्स्ट्रा है जो इधर मैंने लिए हैं, दोनों साइड के तीन तीन फंदे हमने एक्स्ट्रा रखे हैं, उसे हम यहाँ पे बीन लेंगे। फर्स्ट रो आपका इसी तरीके से बीन करके कंप्लीट करेंगे। फोर फंदे उल्टे, टू फंदे सीधे, इस तरीके से ही आप इसे रिपीट करेंगे और आ जाएंगी रॉन्ग साइड में। रॉन्ग साइड में क्या करना है, फर्स्ट फंदे को स्किप करेंगे, उतार लेंगे सिलाई में और दो फंदे जो हमने उल्टे बीने हैं उसे हम यहाँ पे सीधे बीन लेंगे। फिर उनको अपनी ओर रखेंगे और दो फंदे यहाँ पे उल्टे बीनेंगे जो कि राइट साइड से सीधे हैं और रॉन्ग साइड से उल्टे। उसके बाद फिर उनको पीछे करेंगे और फोर फंदे सीधे बीनेंगे, one two three four, four फंदे सीधे बीनेंगे, वो रॉन्ग साइड से और राइट साइड से उल्टे रहेंगे, उनको अपने ओर करेंगे और टू फंदे उल्टे बीनेंगे, अगेन हमें फोर फंदे जो हैं उल्टे बीनने हैं। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से वापस से उनको अपनी ओर लाएंगे, टू फंदे सीधे और थ्री फंदे एक्स्ट्रा के जो मैंने दोनों साइड रखे हैं। इस तरीके से आपको ये रॉन्ग साइड से बीन करके कंप्लीट करेंगे। अब जो है फर्स्ट सिलाई जैसा हमने बनाया था सेम हमें अब यहाँ पे नज़र आने लगे हैं कि दो फंदे सीधे हैं, चार फंदे उल्टे हैं। एक बार और हमें इसी तरीके से रिपीट करना है, जैसा कि पहले फंदे को स्किप करेंगे, एक और दो, दो फंदे उल्टे, उनको पीछे, दो फंदे सीधे, एक और दो। देखिए यहाँ पे सीधे फंदे नज़र आ रहे हैं, उनको अपनी ओर रखेंगे और फोर फंदे उल्टे बिनेंगे, one two three and four, उनको पीछे, वन एंड टू फंदे सीधे, उनको अपनी ओर। इसी तरीके से आपको ये जो फर्स्ट रो में हमने बनाए हैं सेम हमें यहाँ पे थर्ड रो को भी बना के कंप्लीट करना है, प्लस फोर्थ रो को भी हमें सेम बना करके कंप्लीट करना है। ये थर्ड रो हो गया कंप्लीट, कुछ इस तरीके से नज़र आ रहे हैं थर्ड रो। अब हमें फोर्थ रो जैसा कि हमने सेकंड रो को बनाया था सेम उसी तरीके से हमें यहाँ पे फोर्थ रो को बना के कंप्लीट करना है। जो फंदे जैसे हैं सेम हमें उसी तरीके से बना लेनी है। डिजाइन जो है हमें फिफ्थ रो से बनाना स्टार्ट करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से दो फंदे उल्टे, फोर फंदे सीधे। रॉन्ग साइड से जो फंदे जैसे हैं सेम हमें उसी तरीके से बना लेनी है। फिर भी कोई दिक्कत आती है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ लीजिएगा, मैं आपको आंसर करूंगी इस डिज़ाइन को लेकर के। तो इस तरीके से हो गया ये कंप्लीट। देखिए काफ़ी गैप हो गया है। अब हमें जो है इसमें डिज़ाइन बनाना है। तो पहले फंदे को स्किप करेंगे और दो फंदे यहाँ पे उल्टा बीनेंगे, एक और दो, दो फंदे उल्टा बीनेंगे, उनको पीछे करेंगे। और ये देखिए दो फंदे जो हमने सीधे बीने हैं वो दो फंदों के बीच में से सिलाई को नीचे लेकर के जाएंगे और इस होल में एक जो है फंदे निकाल लेंगे, इस तरीके से निकाल लेंगे और इसके ऊपर इसे रखेंगे। और ये दो फंदों को जो अभी हमने फंदे बनाए हैं वो और एक फंदे जो सीधे थे वो दोनों को एक साथ लेंगे सिलाई में और इस तरीके से पीछे से रॉन्ग साइड से इसे हम ऐसे बीन लेंगे। तो जो फंदे अभी हमने बढ़ाए थे उसे अभी ही इसे घटा देंगे और ये कुछ इस तरीके से नजर आएंगे। और वापस से हम उसी होल में सिलाई को इन करेंगे और एक फंदे और निकालेंगे, जैसा कि हमने अभी निकाले थे। एक फंदे निकालने के बाद वापस से हमें रॉन्ग दूसरे वाले सिलाई में से इन करना है, चढ़ा देना है और ये जो है एक्स्ट्रा फंदे प्लस एक सीधे फंदे दोनों को हम सिलाई में एक साथ लेंगे और इस तरीके से इसे भी हम घटा देंगे। तो जो दो फंदे हमने सीधे लिए थे सेम हमारे पास वो दो ही फंदे बचे हैं, कोई एक्स्ट्रा फंदे नहीं है। अब जो है फोर फंदे जो है हम यहाँ पे उल्टे बीन लेंगे। देखिए one two three and four, four फंदे उल्टे बीनने के बाद उनको पीछे करेंगे। वापस से हमें देखिए ये दो फंदों के बीच में सिलाई को यहाँ पे लेके जाना है और इस तरीके से फंदे निकालने हैं। फंदे निकाल के इसके ऊपर रखेंगे और ये दो फंदों को हम एक साथ रॉन्ग साइड से इस तरीके से बीनेंगे। वापस से हमें यहाँ पे फंदे डालने हैं, सॉरी सिलाई डालनी है और फंदे निकालने हैं। खींच के इसके ऊपर रखना है, उसका दो फंदों का एक फंदा कर देना है। बहुत ही आसान है इस डिज़ाइन को बनाना, जैसा कि आप देख पा रही हैं, और बनने के बाद बहुत ही खूबसूरत नज़र आते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, फिर वापस से हमें बीच वाले जो फोर फंदे हैं उसे बीन लेना है। अगेन हमें उसी को रिपीट करना है और आपको भी इसी तरीके से पूरी सिलाई जो है बीन करके कंप्लीट कर लेनी है। सो फ्रेंड्स, इस तरीके से पूरी सिलाई आपको नज़र आएगी। अब हमें क्या करना है, इस रॉन्ग साइड से इसे हमें ट्विस्ट करना है। जैसे कि यहाँ पे दो फंदे सीधे हैं तो उसमें से एक फंदे को लेंगे और ये दो फंदों को हम पीछे करेंगे और इसे हम सामने लेकर के आएंगे और ये रॉन्ग साइड से ही होगा। तो ये फंदे को स्किप करेंगे, उतार लेंगे और इस तरीके से पहले जो दो फंदे हैं उसे हम सिलाई में लेंगे और इसको हम आराम से उतारेंगे और फिर वापस से सिलाई में चढ़ा लेंगे और फिर ये फंदे को चढ़ाएंगे। उसके बाद फिर इन सभी फंदों को यहाँ पे तीन फंदे जो हैं उसे उल्टा बीन लेंगे। देखिए एक, दो और एक ही तीन। रॉन्ग साइड से सीधा रहेगा, राइट साइड से उल्टा रहेगा। अब जो है वापस से हमारे पास एक फंदे जो हैं यहाँ पे दिख रहे हैं, तो इसे हम क्या करेंगे, इस तरीके से रॉन्ग साइड से लेंगे और उतारेंगे और इन फंदों को हम सामने से चढ़ा लेंगे और वापस से ये दो फंदों को हम सिलाई में चढ़ाएंगे और फिर इन तीन फंदों को उल्टा बीन लेंगे, एक, दो और एक ये तीन। तो कुछ इस तरीके से नजर आएंगे, देख लीजिए। अब हमें हमारे पास ये दो फंदे जो है उल्टे बच गए हैं, क्योंकि फोर फंदे हमने यहाँ बीच में रखे थे। तो यहाँ पे देखिए इस वाले फंदे को लेंगे सिलाई में और ये दो फंदों को बीच में करेंगे इस तरीके से और इसे हम साइड से साइड में रखेंगे। उसके बाद फिर यहाँ पे उल्टा इसे बीन लेंगे, one two and three. Again हमें उसी को रिपीट करना है। यहाँ पे वन फंदे बचे हुए हैं तो टू फंदे पहले लेके आएंगे, इसको हम पीछे करेंगे। इस तरीके से हम इस तरीके से देखिए लेकर के आएंगे और ये दो फंदों को सिलाई में चढ़ाएंगे और फिर तीनों फंदों को उल्टा बीनेंगे, एक, दो और एक ये तीन, और ये कुछ इस तरीके से नज़र आएंगे। इसी तरीके से आपको पूरी सिलाई जो है बना लेनी है, आपको जितना भी बनाना है इस तरीके से लाएंगे और तीन फंदे जो है उल्टे बीन लेंगे। याद रखिए इस टाइम पे रॉन्ग साइड से हमें सभी फंदे जो है उल्टे बीन लेने हैं। तो ये design हो गया कंप्लीट। अब हमें नेक्स्ट क्या करना है, ये जो दो फंदे हमने एक साथ यहाँ पे रखे हैं इसे हमें सीधा बीनना है और इसके बीच वाले फोर फंदे को उल्टा बीनना है। एक बार देख लीजिए कैसे, यहाँ पे एक फंदे हमें स्किप करने हैं, उनको पीछे लेके जानी है और ये एक फंदे सीधे बीनने हैं। नेक्स्ट design में जो है यहाँ पे पहले हमने तीन फंदे उल्टे बीने थे, उसके बाद दो फंदे सीधे बीने थे। यहाँ पे हमने एक फंदा सीधा उल्टा बीना है और एक फंदा सीधा बीना है। उसके बाद उनको अपनी ओर लेकर के आएंगे और चार फंदे उल्टे बीनेंगे, एक, दो, तीन और एक ये चार, चार फंदे उल्टे। अब जो है ये दो फंदे हमने ट्विस्ट करके एक साथ लाया है, इसे उनको पीछे करेंगे और यहाँ पे दो फंदे सीधे बीनेंगे। वापस से हमें फोर फंदे उल्टे बीनने हैं, one two three and four. Again उनको पीछे करेंगे और टू फंदे जो हैं यहाँ पे सीधे बीनेंगे। जो फर्स्ट में स्टार्ट किए थे हमें वापस से यहाँ पे स्टार्ट कर रहे हैं। वापस से हम यहाँ पे फोर फंदे उल्टे बीनेंगे और लास्ट में एक फंदे हैं तो ऐसे हम एक फंदे ही सीधे बीनेंगे और इसे वापस से उल्टा बीन लेंगे। और इसी तरीके से रॉन्ग साइड से भी जो फंदे जैसे हैं सेम हमें उसी तरीके से बीन लेनी है। एक फंदे उल्टे, फोर फंदे सीधे, one two three and four. Again हमें वन एंड टू फंदे उल्टे, one two three and four, four फंदे सीधे। इसी तरीके से कंप्लीट कर लेंगे। सो फ्रेंड्स देखिए अब जो है यहाँ पे बीन करके मैंने फोर सिलाई सेम हमने यहाँ पे इस तरीके से ही बना रखे थे। अब जो है ये नेक्स्ट design बनने को तैयार हो गया है। अब यहाँ से आप फंदे इस तरीके से दो फंदों के बीच में से इस तरीके से फंदे निकाले, एक यहाँ बना ले, एक यहाँ बना ले और ट्विस्ट करके फिर वापस से हम इसे जोड़ते चले जाएंगे। तो ये बहुत ही खूबसूरत से design बन करके तैयार हो जाएंगे इस तरीके से।
तो उम्मीद करते हैं आप सभी को ये डिज़ाइन बहुत ही पसंद आए होंगे। तो अगर पसंद आते हैं तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कर लें और सब्सक्राइब नहीं किया हमारे चैनल को तो सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching my video. Thank you.